सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और हमारे नए वीडियो के लिए नोटिफिशन के लिए बेल आइकोन को दबाईए सबसे पहले नमस्कार दोस्तों मैं हूनरेस और आप देख रहे हैं मेडी हिंदी तो आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है हमारे और आपके चैनल मेडी हिंदी में तो आज मैं आपको बताऊंगा सेवर माल्ट टॉनिक के बारे में दो वीडियो को अंतक जरू देखेगा और सुरू करन तो यह है दोस्तों सेवर माल्ट टॉ आज हम इसी के बारे में बात करेंगे तो यहाँ सरीर के कमजोरी को दूर करने के लिए है यहाँ भूक की कमी को दूर करता है कुन की कमी को दूर करता है साथ ही लंबी समय से अगर आप बीमार है और ठीक हुए हैं तो उसमें जो कमजो तो इसे आप यूज कर सकते हैं, तो आए जान लेते हैं, इसके कंटेंस के बारे में, कि इसमें कौन कौन सी चीज मिले हुआ है, तो दोस्तों, यहां पर इसके कंटेंस दिया हुआ है, तो इसमें है, गत असो गंधा, सतावरी, अरजून, तुलसी, एपल, आउला, मुलेठी, और हरिद्रा, सीलाजीद, संगपुसपी, वियांग, इलाची, और सफेद मुसली यह सभी चीज इसमें मिला हुआ है जो हमारे सरीर के कमजोरी को दूर करता है यहां प्योर आयरवेदिक है, इसमें कोई भी साइड इफेक्ट नहीं है तो दोस्तों यहां हमारे सरीर में जो विकास की कमी है उसे पूरा करता है सांथी सरीर में खुन की कमी को ठीक करता है, हमारी कमजोरी को दूर करता है चोटी-चोटी चीजों में हम थक जाते हैं, उसमें भी यहां काम करता है, सांस फूलने लग जाता है, उसको भी हठीक करता है, पुर्णो रूप से सरीर के कमजोरी को भी हठीक करता है और यहाँ इसके प्राइस के बारे में बात कर लेते हैं दोस्तों तो यहाँ 400 क्राम का पैक है जो आपको एक सो तिर्पार रुपए में मिल जाएगा और SIR के और कंपनी का यहां माल का है तो आप इसे यूज़ कर सकते हैं तो जान लेते हैं अब इसके डोज़यस के बारे में तो यहां पर इसके डोज़ दिया हुआ है कि वेस्क कहे हुआ एक चममच दिन में दो बार इसे ले सकते हैं और बच्चे जो ही से आदे चमच दिन में दो बार ले सकते हैं, दूर या पानी किसी के साथ भी आप इसे ले सकते हैं, ज़रूर नहीं कि इसके लिए आपको दूर चाहिए, आप किसी भी चीज के साथ ले सकते हैं, दूर या पानी यहाँ आपके वेट को भी बढ़ाएगा और इस्टेमना को भी बढ़ाएगा तो दोस्तों उम्मिद करता हूँ आपको यह जानकारी अच्छी लगी होगी तो प्रीस लाइक और सेर जरू करें और कमेंट करके बताएं कि आपको यह वीडियो कैसा लगा और मेरे नए दोस्तों से गुजारी से की प्लीज सब्क्राइब जरूर करें तो दोस्तों वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद